आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आगामी वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन में जलवायु वित्त पोषण और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण पर ठोस कार्रवाई का आह्वान किया है। संयुक्त राष्ट्र के वार्षिक जलवायु शिखर सम्मेलन का अट्ठाईसवां संस्करण तीस नवंबर से बारह दिसंबर तक संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया जाएगा। इसमें जलवायु प्रभावों, जीवाश्म ईंधन के उपयोग, मीथेन उत्सर्जन और ग्लोबल वार्मिंग को कम करने सहित विभिन्न मुद्दों पर गहन चर्चा की संभावना है। प्रदेश में मतगणना की तैयारियाँ जोर शोर से जारी हैं। मुख्य निर्वाचन कार्यालय के अधिकारी भी जिलों में जाकर इन तैयारियों का जायजा ले रहे हैं। शिवपुरी के पीजी कॉलेज में तीन दिसंबर को मतगणना का काम किया जाएगा। इसके लिए पाँच कक्षा निर्धारित किए गए हैं, जिसमें चौदह चौदह टेबल लगाई जाएँगी। गुना जिले में मतगणना सुपरवाइजर, मतगणना सहायक और माइक्रो ऑब्जर्वर का प्रथम प्रशिक्षण आज दो पालियों में सुबह ग्यारह से दोपहर दो बजे तक और द्वितीय द्वितीय पाली दोपहर तीन बजे से शाम छह बजे तक आयोजित की गई है। तेलंगाना में गुरुवार को होने वाले मतदान के लिए चुनाव प्रचार आज शाम समाप्त हो जाएगा। राज्य में विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार चरम पर है। रेलवे जनवरी में जबलपुर से दिल्ली जाने और आने वाली ट्रेनों को रद्द कर रहा है। इन ट्रेनों को 9 जनवरी से 4 फरवरी के बीच रद्द किया जाएगा। दरअसल उत्तर मध्य रेलवे के आगरा मंडल में आने वाले मथुरा जंक्शन स्टेशन में जनवरी से फरवरी के बीच यार्ड रिमॉडलिंग का काम होगा। इस वजह से जबलपुर से दिल्ली जाने वाली गोंडवाना, संपर्क क्रांति, जम्मू तवी, महाकौशल समेत 50 से ज्यादा ट्रेनों को रद्द किया गया है। जबलपुर से दिल्ली को जोड़ने वाला मुख्य रेलवे ट्रैक मथुरा से होकर जाता है। माना जा रहा है कि लगभग पचास हजार यात्रियों का आरक्षण भी रद्द होगा। पश्चिम मध्य रेलवे ने रेलवे बोर्ड को पत्र लिखकर इस पर कुछ ट्रेनों का संचालन जारी रखने को कहा है। इससे जबलपुर, कटनी, दमोह, सागर, नरसिंहपुर, गाडरवाड़ा, करेली, पिपरिया, मैहर, इटारसी, सतना के लगभग पचास हजार यात्रियों का आरक्षण रद्द होगा। चौवनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव इफ्फी आज संपन्न होगा। गोवा के doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium में आज शाम समापन समारोह का आयोजन किया जाएगा। इस अवसर पर कई फिल्मी हस्तियों और गणमान्य व्यक्ति यहाँ पर उपस्थित रहेंगे। रॉबर्ट कोलोडनी निर्देशित अमेरिकी फिल्म फेदरवेट इस साल इफ्फी की समापन फिल्म है। आज ही अनेक महत्वपूर्ण पुरस्कारों की घोषणा भी की जाएगी, जिसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक शामिल हैं। इस साल पहली बार सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज ओटीटी पुरस्कार भी दिया जाएगा।
बात करेंगे मौसम की। बीते दो दिनों से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस समेत अन्य मौसम प्रणालियों के कारण हो रही बारिश से पूरा प्रदेश भीग गया है। आज भी भोपाल सहित तमाम शहरों में मौसम में बदलाव का असर साफ नजर आ रहा है। कल भी प्रदेश के इंदौर, भोपाल समेत चौदह जिलों में बारिश हुई। लगातार बारिश के कारण ठंड बढ़ गई है और दिन के तापमान में तेज गिरावट दर्ज की जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ, चक्रवात और ट्रफ लाइन गुजरने से प्रदेश में एक ताकतवर सिस्टम सक्रिय है। बैतूल में भी कल मावठे की बारिश हुई, जिससे रबी फसलों को विशेष लाभ मिलेगा। शिवपुरी में कई इलाकों में रिमझिम बारिश दर्ज की गई, जिसके कारण न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। क्रिकेट में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला का तीसरा मैच आज गुवाहाटी में खेला जाएगा। ये मैच शाम सात बजे शुरू होगा। भारत श्रृंखला में दो शून्य की बढ़त ले चुका है। उसने तिरुवनंतपुरम में ऑस्ट्रेलिया को चवालीस रन से और विशाखापट्टनम में दो विकेट से हराया था। अब कुछ समाचार संक्षेप में। धार जिले में भी गुरु नानक देव का पांच सौ चौवनवां जन्म उत्सव श्रद्धा भक्ति और हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। धार जिला मुख्यालय पर सिख और सिंधी समाज द्वारा चिकनस चौक स्थित गुरुद्वारे में गुरुदेव का जन्मोत्सव श्रद्धा के साथ मनाया गया। और सतना जिले में बाल विवाह को रोकने के लिए जिले भर में एसडीएम की अध्यक्षता में उड़न दस्ते गठित किए गए हैं। बाल विवाह को रोकने के लिए जिला स्तरीय कंट्रोल रूम बनाया गया है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।